खबर वही जो पब्लिक ने कही। आप पब्लिक न्यूज़ पर खबर सुन रहे हैं। प्रस्तुत है आज शाम तक की प्रमुख खबरें, राष्ट्रीय खबरें। भारत में भी हुआ कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन का प्रवेश, छह मरीज मिले पॉजिटिव। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए पीएम मोदी ने किया पूर्वी डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का उद्घाटन। कहा, ये कॉरिडोर भारत के नए सामर्थ्य का प्रतीक है। कोलकाता में गंगा नदी के नीचे से गुजरेगी अंडर वाटर मेट्रो। छत्तीसगढ़ से मजदूरों को उत्तर प्रदेश ले जा रही बस शहडोल में पलटी, दो की मौत। यमुनानगर में प्रेम विवाह करने वाले पार्षद को घर में घुसकर गोली मारी। हिसार में ठंड का कहर, बढ़ा शून्य पर पारा, नारनौल में तापमान 0.3। विदेश की खबरें, ताइवान को लेकर चीन ने अमेरिका को चेताया, अपने को बदलो नहीं तो युद्ध के लिए तैयार रहो। इटली के पोम्पई शहर में फास्ट फ़ूड के 2000 साल पुराने अवशेष मिले। चीन का फैसला, खाना छोड़ने पर लगेगा एक लाख का जुर्माना। भारत से नेपाल में होती है यूरिया की तस्करी। तस्करों को नेपाल पुलिस ने भारतीय क्षेत्र से तस्करी कर ले जाए जा रहे सामान के साथ पकड़ा। दिल्ली की खबरें, दिल्ली में एयरपोर्ट पर भीड़ पर नियंत्रण के लिए पैसेंजर ट्रैकिंग सिस्टम की शुरुआत। दिल्ली में नए साल पर दिल्ली नगर निगम ने दिया संपत्ति कर में छूट का तोहफा, कोरोना काल में मिली बड़ी राहत। दिल्ली में 80 के बजाय 60 फ़ीसदी तक 33 निजी अस्पतालों में आरक्षित रहेंगे आईसीयू बेड। सर्दी में निमोनिया बच्चों के लिए हो सकता है जानलेवा, श्वास रोग विशेष डॉक्टर इरशाद हुसैन। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड की खबरें। गोरखपुर में आतंकियों को बेचे गए मोबाइल, यूपी एटीएस ने मारा छापा। राम गोविंद चौधरी ने कहा कि मोदी व योगी सरकार अंबानी अडानी समूह के पेरोल पर, इसलिए वापस नहीं ले रही है किसान विरोधी तीनों कृषि बिल। मुनव्वर राना की बेटी सुमैया राना समेत कई दलों के नेताओं ने ली सपा की सदस्यता। बोले अखिलेश, केंद्र का कृषि कानून किसानों का डेथ वारंट है। कश्मीर के शोपियां में शहीद हुए हवलदार अनिल तोमर को मुख्यमंत्री योगी ने दी श्रद्धांजलि। बनारस पुलिस ने किया बड़े सेक्स रैकेट का खुलासा, तीन की हुई गिरफ्तारी। यूपी सरकार ने जारी की ईज ऑफ़ डूइंग बिज़नेस की रैंकिंग। ए कैटेगरी में उन्नाव को और बी कैटेगरी में कौशाम्बी को मिला पहला स्थान। गोरखपुर में एक जनवरी से टोल प्लाजा पर बंद होगा स्थानीय गुड्स वाहनों का फ्री में आना जाना, फास्टैग पर 50 प्रतिशत की मिलेगी छूट। मथुरा में हुए 23 करोड़ के छात्रवृत्ति घोटाला के कारण यूपी सरकार ने किया 27 निजी आईटीआई कॉलेजों को ब्लैकलिस्टेड, 25 अन्य पर कार्यवाही की तैयारी। बदायूं में महिला दोस्त संग पति ने बनाया पत्नी का एमएमएस, पुलिस ने दर्ज किया मुकदमा। यूपी दिल्ली बॉर्डर पर धरनारत किसानों ने बुलाई महापंचायत, हरकत में आया प्रशासन। गाजियाबाद में बीच सड़क पर बेखौफ बदमाशों ने दिन दहाड़े की शख्स की हत्या। चंदौली में एक करोड़ का चार क्विंटल गांजा बरामद, दो तस्करों की हुई गिरफ्तारी। पूर्व अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री आज़म खान पर हज हाउस निर्माण घोटाले का लगा आरोप। मध्य प्रदेश की खबरें। मध्य प्रदेश में अब शिक्षकों व कर्मचारियों की शिकायतों का होगा ऑनलाइन निस्तारण।
मध्य प्रदेश में महिला उद्यमियों के लिए चार शहरों में बन सकते हैं क्लस्टर। मध्य प्रदेश के दमोह में दो युवकों पर चाकू से हमला, एक की मौत, दूसरे की हालत नाजुक। व्यापार की खबरें। आयकर विभाग ने जारी किया आंकड़ा। वर्ष 2019-2020 के लिए 28 दिसंबर तक साढ़े चार करोड़ आईटीआर हुए दाखिल। एक जनवरी से एसबीआई बदल देगा चेक से पेमेंट करने के नियम। मनोरंजन की खबरें। एक इंटरव्यू में नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने कहा है कि उन्होंने संकल्प लिया है कि वह 2021 में भौतिक चीज़ों के लिए नहीं होंगे परेशान। शाहिद कपूर संग मीरा राजपूत ने शेयर की रोमांटिक फ़ोटो। देवर ईशान ने औ कमेंट करके सभी को चौंकाया। पति ऋषि कपूर की याद में नीतू ने लिखा, जब ऋषि कपूर का निधन हुआ तो उन्हें ऐसा लगा जैसे किसी हिरन ने उन्हें पकड़ लिया हो।